Quality assurance. आज के इस लेक्चर में हम स्टार्ट करने वाले हैं B pharmacy six semester quality assurance. और Quality assurance में आज मैं स्टार्ट करने वाला हूँ यूनिट नंबर टू को। सर ऐसा क्या प्यार है यूनिट नंबर टू से जो वन को स्किप करके सीधा टू से स्टार्ट कर रहे हैं? देखो यूनिट नंबर टू आप पहले ही पूरा पढ़ चुके हैं। सर कहाँ पर पढ़ा है, अभी तो टॉपिक स्टार्ट ही करा है। अरे भाई जब आपने शेड्यूल्स पढ़े थे तो वहाँ पर आपने शेड्यूल एम पढ़ा था मैन्युफैक्चरिंग वाला, जहाँ पर आपने देखा था कि अगर बंदे को किसी भी ड्रग की किसी भी डोजेस फॉर्म की मैन्युफैक्चरिंग करनी है तो किस तरह से करता है। मतलब कि बंदा नीट एंड क्लीन होना चाहिए, इस बंदे को कोई बीमारी नहीं होनी चाहिए, बंदा स्किल्ड पर्सन होना चाहिए। जहाँ पर ये मैन्युफैक्चरिंग करने जा रहा है वहाँ पर जो अलग-अलग रूम है वो प्रॉपर होने चाहिए, रेस्ट रूम अलग, स्टाफ रूम अलग, उसके अलावा मेल और फीमेल का वॉशरूम अलग, उसके अलावा जो प्रोडक्शन एरिया होता है, स्टोरेज एरिया होता है वो अलग होना चाहिए। और जो प्रोडक्शन एरिया स्टोरेज एरिया होता है वो रेस्ट रूम से और वी कैन से वॉशरूम से बिल्कुल अलग होना चाहिए, लेबोरेटरी से बिल्कुल अलग होना चाहिए, लेबोरेटरी मतलब टॉयलेट्स वगैरह, ठीक है। तो ये सारी बातें हमने पहले भी देखी हुई है जूरिस्प्रूडेंस में, फिफ्थ सेमेस्टर में, शेड्यूल एम में। तो अभी मैं एक लेक्चर को ऐड कर रहा हूँ, उस लेक्चर से आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि जहां भी मैन्युफैक्चरिंग करने जा रहे हैं वो एरिया कैसा होना चाहिए, हम कैसे होने चाहिए, स्टाफ कैसा होना चाहिए, रिकॉर्ड प्रॉपर मेंटेन रखने चाहिए। क्योंकि आज का जो आपका सिलेबस है यहाँ पर आपको वही सब दे रखा है, जैसे कि Personnel responsibilities, कि हमारी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। अगर हमारी तबीयत ख़राब है तो हमें पहले ही बता देना चाहिए कि हमारी तबीयत ख़राब है, हम आज प्रोडक्शन एरिया में नहीं जा सकते, मैन्युफैक्चरिंग एरिया में नहीं जा सकते, स्टोरेज एरिया में नहीं जा सकते, क्योंकि हमारी तबीयत ख़राब है और हो सकता है हमारे द्वारा प्रोडक्ट भी कंटामिनेट हो जाए, ख़राब हो जाए। हमारी ट्रेनिंग प्रॉपर होनी चाहिए, हम प्रॉपर हाइजीनिटी मेंटेन करें, ठीक है, बिल्कुल साफ सफाई से जाएं। अगर हम ही गंदे होकर जाएंगे, डस्ट लेकर, बैक्टीरिया लेकर अगर हम ही जाएंगे तो हमारा प्रोडक्ट ख़राब हो जाएगा। और जो भी हम बना रहे हैं उसका प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन करें। फिर जहाँ पर हम जा रहे हैं Premises में, प्लांट में, उसका डिज़ाइन प्रॉपर होना चाहिए। वहाँ पर किसी भी तरह का क्रैकिंग वगैरह नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं है छत से पानी टपक रहा हो, ठीक है। वहाँ के फ्लोर्स इस तरह से होने चाहिए बिल्कुल नीट एंड क्लीन। अगर कोई केमिकल उन फ्लोर पे गिर भी जाता है ना तो वो केमिकल इजीली साफ हो जाना चाहिए, वॉश आउट हो जाना चाहिए, प्रॉपर क्लीनिंग वहाँ पर बनी रहनी चाहिए। जो भी आपका Premises है, जो भी आपका लेआउट है, उसका कंस्ट्रक्शन एकदम प्रॉपर होना चाहिए, वहाँ पर Maintenance प्रॉपर होनी चाहिए, Sanitation प्रॉपर होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि वहाँ पर सैनिटाइजेशन नहीं कर रहे, Sanitation एकदम प्रॉपर होना चाहिए। वहाँ का एनवायरनमेंट भी एकदम प्योर होना चाहिए। अगर किसी भी तरह का बैक्टीरिया, वायरस, फंगाई, किसी भी तरह का माइक्रो ऑर्गेनिज्म, किसी भी तरह का फॉरेन पार्टिकल अगर हमारे प्रोडक्शन एरिया में चल जाता है, प्रोडक्शन में चला जाता है, तो पूरा प्रोडक्ट खराब हो जाता है।
Utilities and maintenance of sterile area. अब जैसे मान लीजिए कोई स्टेराइल एरिया है जहाँ पर कि हाँ माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं है, free from micro organism, free from foreign particle, free from dust, free from contamination, ऐसा कोई एरिया है तो उसकी स्टेरिलिटी बनी रहनी चाहिए और उसका हमें प्रॉपर ध्यान रखना है। Control of contamination, हमारी पूरी कोशिश होनी चाहिए कि किसी भी तरह का कोई भी कंटामिनेशन हमारे प्रोडक्ट को डैमेज ना करे, क्योंकि फिर पूरा का पूरा बैच ही खराब हो जाएगा अगर कुछ भी कंटामिनेशन गया प्रोडक्शन एरिया में, मैन्युफैक्चरिंग एरिया में या फिर स्टोरेज एरिया में। साथ ही साथ हम जो इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं वो इक्विपमेंट प्रॉपर होने चाहिए। देखो जैसे मान लीजिए ये इक्विपमेंट है तो ये इक्विपमेंट प्रॉपर होना चाहिए, अप टू डेट होना चाहिए, अपडेटेड होना चाहिए, स्टेराइल होना चाहिए। और अगर मान लीजिए दो इक्विपमेंट रखे हैं तो दोनों इक्विपमेंट के बीच में प्रॉपर स्पेस होना चाहिए। इक्विपमेंट का पूरा इंस्ट्रक्शन लिखा होना चाहिए कि किस तरह से इसे ऑपरेट करना है, किस तरह से इसे यूज़ करना है, और अगर कोई स्पेशल इंस्ट्रक्शन हो तो वो भी वहाँ पर मेंशन होना चाहिए, जिसे हम कहते हैं एसओपी। उसके बाद जो भी रॉ मटेरियल है उसका स्टोरेज प्रॉपर होना चाहिए, क्योंकि raw material is the starting material, initial material जिससे हम प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करते हैं। तो जो भी रॉ मटेरियल है वो प्रॉपर स्टोरेज एरिया में होना चाहिए। Raw material free from micro organism होना चाहिए। रॉ मटेरियल में किसी भी तरह का मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, कंटामिनेशन नहीं होना चाहिए, इसको प्रॉपर स्टोरेज हमें देनी चाहिए as per the favourable environment. Equipment selection, equipment एकदम प्रॉपर सिलेक्ट करना है जिसमें किसी भी तरह का कोई वैल्यू में चेंज ना आए। जैसे मान लीजिए हमें पाँच ग्राम लेना है, पाँच ग्राम की जगह मेरे छः ग्राम दिखा रहा है इक्विपमेंट, ठीक है, वेइंग मशीन खराब है, तो ऐसे सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। परचेज भी उनको देखकर करना है, Maintenance उसकी प्रॉपर रखनी है। तो ये सारी बातें आप पहले ही पढ़ चुके हैं। अब मैं यहाँ पर एक लेक्चर ऐड कर रहा हूँ, उस लेक्चर को देखो, फिर आपको और अच्छे से, बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है और इस पे तो आप बहुत सारा लिख सकते हैं। तो चलिए मैं लेक्चर को ऐड कर देता हूँ। देखो यहाँ पर अब आपने शेड्यूल एम से गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस करनी है, आपको ड्रग बनानी है। तो आप जो ड्रग बनाओगे आपके लिए सारे इक्विपमेंट तैयार है, सारे कैलिब्रेटेड है, सारे स्टेराइल है और प्रॉपर स्टाफ है, स्किल्ड स्टाफ है, सब कुछ तैयार है। तो जो आपकी ड्रग बनेगी वो बहुत अच्छी बनेगी और उसके बाद आप उसका क्वालिटी कंट्रोल कर सकते हो, क्वालिटी चेक कर सकते हो, प्रोडक्शन देख सकते हो, मतलब ये सारा आपका ईजी रहेगा काम। उसकी क्वालिटी कंट्रोल चेक करना, Quality assurance लेना, उसकी क्लीनिंग करना, सब कुछ प्रॉपर रहेगा। तो वन बाय वन देखेंगे यहाँ पर कि हम किस तरह से ड्रग को मैन्युफैक्चर करते हैं, ठीक है, किस तरह से ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग होती है और हमें ये देखना है कि ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग के लिए कैसा एनवायरनमेंट चाहिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं वन बाय वन, सुनते जाना, समझते जाना। एक ब्लैंक पेज पे मैं आपको समझाता हूँ।
अगर मुझे ड्रग को मैन्युफैक्चर करना है, अगर मुझे किसी भी ड्रग को मैन्युफैक्चर करना है तो मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए मेरे पास एक प्रॉपर Premises होना ज़रूरी है, एक प्रॉपर एरिया होना ज़रूरी है, फैक्ट्री वगैरह। उसमें अलग अलग रूम होने ज़रूरी है। जैसे एक रूम तो हो गया प्रोडक्शन एरिया, एक रूम वो हो गया जिसमें रॉ मटेरियल आएगा, ठीक है, और एक रूम वो हो गया जहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग होगी, एक रूम वो हो गया जहाँ पर क्वालिटी कंट्रोल होगी, एक रूम रेस्ट रूम हो गया और एक वॉशरूम का हो गया। मतलब अलग अलग तरह से एक प्रॉपर अरेंजमेंट होना चाहिए मेरी इंडस्ट्री में, ठीक है। मेरा जो स्टोरेज कंडीशन है वो अलग होनी चाहिए, अगर कोई स्पेशल स्टोरेज कंडीशन है तो उसके लिए अलग होना चाहिए, अगर कोई खराब है प्रोडक्ट तो उसके लिए अलग स्टोरेज एरिया होना चाहिए, सबके लिए स्टोरेज एरिया भी अलग होना चाहिए। तो देखो वन बाय वन मैं आपको समझाता हूँ। मान लीजिए आपको इंफ्रास्ट्रक्चर देखना है तो आप क्या क्या देखेंगे। सबसे पहले आप देखेंगे कि कहीं पे भी सीलिंग क्रैकिंग नहीं होनी चाहिए, कुछ क्रैकिंग वगैरह ना हो। फिर आप क्या देखेंगे कि अगर फ्लोर हो, जो भी वहाँ पे फ्लोर है वो सारे क्लीन होने चाहिए, नीट एंड क्लीन। अगर वहाँ पर फ्लोर पे केमिकल गिर भी जाता है ना तो वो केमिकल इजीली साफ हो जाए, दिक्कत ना दे, उस फ्लोर पे स्टिक ना रहे। साथ ही साथ विंडो जो है, विंडो जो है ब्रेक नहीं होनी चाहिए, अनब्रेकेबल होनी चाहिए, और अगर ब्रेक हो भी जाती है तो उसको आपको रिपेयर कराना है। साथ ही साथ वहां पर किसी भी तरह का कोई घोंसला वगैरह नहीं होना चाहिए, कोई चिड़िया का घोंसला या फिर कोई चूहा, कौवा या फिर उसमें कोई रोडेंट्स, ठीक है, इंसेक्ट्स, मकड़ी का जाल, ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो जो है एक इंडस्ट्रियल एरिया है, एक प्रोडक्शन एरिया है। अगर प्रोडक्शन प्रॉपर करना है तो ये सब नहीं होने चाहिए, चूहे वगैरह ये कुछ भी नहीं होने चाहिए, क्योंकि ये प्रोडक्शन को खराब कर सकते हैं, ठीक है। जो भी आपका स्टाफ होगा वो स्किल होना चाहिए, स्किल्ड मतलब एकदम प्रोफेशनल ट्रेंड बंदा होना चाहिए। अगर आपके स्टाफ में से किसी की तबीयत खराब है तो उसको प्रोडक्शन एरिया में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अगर आपकी स्टाफ की तबीयत खराब है और अगर वो प्रोडक्शन एरिया में गया, मैन्युफैक्चरिंग एरिया में गया, तो हो सकता है वायरस बैक्टीरिया उस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में चल जाए, वहां पर प्रोडक्शन में चल जाए और आपका पूरा बैच जो है खराब हो जाए, ठीक है। साथ ही साथ और क्या होना चाहिए, वाटर सप्लाई प्रॉपर होनी चाहिए, प्रॉपर वाटर की सप्लाई होनी चाहिए और प्रॉपर जो है ड्रेनेज सिस्टम होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ टॉयलेट्स जो हैं अलग अलग होने चाहिए, मेल टॉयलेट अलग, फीमेल टॉयलेट अलग, ये सारे तो पॉइंट्स बढ़ाने की बातें हैं। एग्जॉस्ट होना चाहिए और प्यूरिफाइड वाटर के साथ कुछ एडिशनल वाटर भी होना चाहिए, जैसे वॉशिंग के लिए, क्लीनिंग के लिए हमें टैप वाटर चलेगा तो वो भी होना चाहिए। वाटर सप्लाई प्रॉपर होनी चाहिए, as well as electricity proper होनी चाहिए, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी कैसी होनी चाहिए, प्रॉपर होनी चाहिए। तो ये सारे इंफ्रास्ट्रक्चर के बाद हमें अंदर देखना है कि क्या क्या होना चाहिए। अब आप जो इक्विपमेंट यूज करोगे वो इक्विपमेंट स्टेराइल होने चाहिए, ठीक है, क्लीन होने चाहिए, ठीक है, और दो इक्विपमेंट के बीच में सफिशिएंट स्पेस होना चाहिए। तो ये सारे पॉइंट्स हैं। अब ये सारे पॉइंट्स लिखे हुए हैं मैंने, सारे पॉइंट्स बीस से तीस पॉइंट्स हैं ऐसे। देखो यहाँ पर आप देखिए, जो भी वहाँ पर गैस रिलीज हो रही है उसके लिए प्रॉपर एग्जॉस्ट सिस्टम होना चाहिए, ठीक है। ऑब्नॉक्शियस का मतलब होता है एक्सट्रीमली अनप्लीजेंट, बिल्कुल अनप्लीजेंट जो गैसेज होती है, ऑर्डर होती है, फ्यूम्स होती है, डस्ट, स्मोक, अदर केमिकल्स होते हैं, उनको निकालने के लिए प्रॉपर एग्जॉस्ट सिस्टम होना चाहिए। बिल्डिंग का टेम्परेचर जो है कंट्रोल होना चाहिए। बिल्डिंग में हाइजीनिटी मेंटेन होनी चाहिए, साफ सफाई होनी चाहिए। साथ ही साथ किसी की भी एंट्री नहीं होनी चाहिए। Insect, pest, bird, vermin, rodent, चूहे वगैरह ये सब नहीं आने चाहिए। और जो आपकी पूरी लैब है, जो आपका पूरा फैक्ट्री है, they shall conform to the condition laid down in the Factory Act 1948। Factory Act आया था 1948 में, उस फैक्ट्री एक्ट से आपकी फैक्ट्री बिल्कुल मिलती होनी चाहिए कि फैक्ट्री एक्ट में ये ये होना चाहिए तो आपकी फैक्ट्री में भी वो वो होना चाहिए, मतलब वो फैक्ट्री एक्ट को फॉलो करे। प्यूरिफाइड वाटर होना चाहिए, पर वॉशिंग के लिए, क्लीनिंग के लिए आपको पोर्टेबल वाटर भी चलेगा, ठीक है। और जो वाटर के टैंक्स होने चाहिए वो बिल्कुल साफ होने चाहिए टाइम टू टाइम। टैंक्स को जो है पीरियोडिकली आपको क्लीन करते रहना है ताकि उसमें इम्प्योरिटी ना आए, क्योंकि अगर पानी में इम्प्योरिटी आ गई तो फॉर्मुलेशन में पानी का यूज होगा और फिर आपके फॉर्मुलेशन में भी इम्प्योरिटी आ जाएगी। डिस्पोजल होना चाहिए। देखो सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैस हो, जो भी आपका सीवेज हो उसका प्रॉपर डिस्पोजल होना चाहिए। और ध्यान रखना डिस्पोजल सही तरीके से करना, वरना एनवायरमेंट पॉल्यूशन एक्ट आपको हो जाएगा, ठीक है। उसके तहत ही करना, वरना दिक्कत आ जाएगी, पेनल्टी लगेगी। उसके बाद आपके पास वेयरिंग हाउस जो होता है वो बिल्कुल साफ होना चाहिए। वेयरिंग हाउस का मतलब ऐसा एरिया जहाँ पर आप ड्रग को स्टोर करोगे। मान लीजिए आपका फॉर्मुलेशन तैयार हो गया तो आप स्टोर कर लो। मान लीजिए कोई रॉ मटेरियल आया तो आप स्टोर कर लो। मान लीजिए कोई प्रोडक्ट खराब हो गया मार्केट में और उसको वापस बुलाना है तो उसको स्टोर करने के लिए अलग से जगह। अब जो प्रोडक्ट हमारा सेंड करने के बाद मार्केट में सेंड हो गया पर वो वहाँ पे टॉक्सिक इफेक्ट दे रहा है, साइड इफेक्ट दे रहा है, तो ऐसा प्रोडक्ट जो हमने बनाया मार्केट में गया और फिर भी वो सही से काम नहीं कर पा रहा, वो साइड इफेक्ट दे रहा है, टॉक्सिक इफेक्ट दे रहा है, एडवर्स इफेक्ट दे रहा है, जानलेवा साबित हो रहा है, तो उसको हमें फटाफट वापस बुलाना पड़ेगा और इसको हम बोलेंगे प्रोडक्ट रिकॉल। क्या बोलेंगे? प्रोडक्ट रिकॉल, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए appropriate housekeeping and rodent pest vermin control procedure and record maintain. आपको सारा देखना पड़ेगा कि हाँ यहाँ पे कोई वर्मिन तो नहीं, पेस्ट तो नहीं, रोडेंट्स तो नहीं, चूहे वगैरह तो नहीं, सारा आपको चेक करना होगा। साथ ही साथ आपको जो प्रोडक्शन एरिया है उसको साफ रखना है बिल्कुल, और वहां पर कोई भी थर्ड पर्सन नहीं जाना चाहिए, स्किल्ड ट्रेंड स्टाफ ही जाना चाहिए और क्रॉस कंटामिनेशन से उसे बचाना है। सेपरेट एरिया होने चाहिए, अगर आपका कोई रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है तो उसको स्टोर करने के लिए एक सेपरेट एरिया होना चाहिए।
साथ ही साथ रेस्ट रूम और रिफ्रेशमेंट रूम जो है अलग होने चाहिए। मान लीजिए ये रेस्ट रूम है, रिफ्रेशमेंट रूम है, तो ये जो है प्रोडक्शन एरिया वाले रूम से बिल्कुल अलग होने चाहिए, आपस में कनेक्ट नहीं होने चाहिए। प्रोडक्शन एरिया बिल्कुल अलग होना चाहिए, वरना प्रोडक्शन में दिक्कत आ सकती है। साथ ही साथ जो वॉशरूम है वो भी बिल्कुल दूर होने चाहिए, ठीक है। प्रोडक्शन एरिया से सब दूर होना चाहिए, वॉशरूम, रेस्ट रूम सब दूर होना चाहिए। और वॉशरूम में मेल का अलग, फीमेल का अलग होना चाहिए। देखो यहाँ पे लिखा है separate toilets for males and females, it and it should not be directly connect with the production और स्टोरेज एरिया। ना प्रोडक्शन एरिया से डायरेक्ट कनेक्ट होना चाहिए, ना स्टोरेज एरिया से डायरेक्ट कनेक्ट होने चाहिए। साथ ही साथ अगर आप कोई रिस्की प्रिपरेशन कर रहे हो, जैसे मान लीजिए आप एंटीबायोटिक्स पे काम कर रहे हो, सेक्स हार्मोन पे काम कर रहे हो, साइटोटॉक्सिक सब्सटेंस पे काम कर रहे हो, तो उस टाइम आपको बहुत ज़्यादा स्पेशल ध्यान रखना पड़ता है। साथ ही साथ मान लीजिए आप यहाँ पर खड़े हैं और आप जा रहे हैं प्रोडक्शन एरिया में, जहाँ पर आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग एरिया में आप जा रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, तो आप स्मोकिंग नहीं करेंगे, आप ड्रिंकिंग नहीं करेंगे, आप कुछ खाने का सामान वहाँ पर नहीं लेके जाएंगे, आप प्रॉपर गेटअप में जाएंगे, प्रॉपर ड्रेस वगैरह पहनेंगे, अपने आप को प्रॉपर स्टराइल करेंगे, देन आप एंटर करेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है देखो, स्मोकिंग, ईटिंग, ड्रिंकिंग, च्यूइंग, ऐसा कुछ नहीं करना, चबाना नहीं है, कुछ खाना नहीं है, पीना नहीं है अंदर, स्मोकिंग नहीं करनी, ये सब कुछ नहीं करना है। वो प्रोडक्शन एरिया है, वहाँ प्रोडक्शन करने जाओ, मैन्युफैक्चरिंग करने जाओ। अगर आप गलती से भी पी पुआ अगर चल गए अंदर तो फिर प्रोडक्शन की जगह पता नहीं क्या हो जाएगा, ठीक है। और अगर एम्प्लॉय को किसी को भी एबनॉर्मल हेल्थ है तो फटाफट संपर्क करो, इमीडिएट बताओ अपने सुपरवाइजर को कि मेरी हेल्थ खराब है, मुझे बुखार आ रहा है, मुझे सर्दी हो रही है, जो भी एक्स वाई जेड हो रहा है, ताकि वो प्रॉपर एक्शन ले सके और आपको मैन्युफैक्चरिंग एरिया में नहीं जाने देगा, वरना मैन्युफैक्चरिंग खराब हो जाएगी। साथ ही साथ सबके लिए अलग-अलग स्टोरेज एरिया होना चाहिए। वही सारी बातें को यहाँ पर घुमा फिरा कर घुमा फिरा कर लिखा हुआ है। देखो, क्वालिफाइड एक्सपीरियंस स्टाफ होना चाहिए। जो भी आपने फॉर्मुलेशन करी है, जैसे मान लीजिए आपने ये फॉर्मुलेशन करी है तो इस पर प्रॉपर लेबल होना चाहिए, इस पर मैन्युफैक्चरिंग डेट लिखी होनी चाहिए, एक्सपायरी डेट लिखी होनी चाहिए, बैच नंबर, लाइसेंस नंबर, ठीक है, इसमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं, प्रिकॉशन क्या रखना है, और सब कुछ इस पर प्रॉपर मेंशन होना चाहिए। आपकी फॉर्मुलेशन पे जो लेबल है उसमें प्रॉपर मेंशन होना चाहिए, batch number, licence number, manufacturing date, expiry date, company का नाम, सब कुछ प्रॉपर मेंशन होना चाहिए, ठीक है। तो यही सारी बातें यहाँ पर लिखी हुई है और प्रोडक्ट रिकॉल के बारे में बताया हुआ है। अब एक बात और सुन लो, जो प्रोडक्ट रिकॉल होता है, मान लीजिए प्रोडक्ट मार्केट में चला गया और इसको हमने वापस बुलाया क्योंकि इसके टॉक्सिक इफेक्ट ज़्यादा थे, इसके साइड इफेक्ट ज़्यादा थे, इसके एडवर्स इफेक्ट ज़्यादा थे, ये हार्मफुल हो रहा था, तो इसको हमने वापस बुलाया, तो इसे हम बोलेंगे प्रोडक्ट रिकॉल।
ये बात मैंने आपको बता दी। अब जो प्रोडक्ट रिकॉल आएंगे, जो रिकॉल प्रोडक्ट आएगा उसके लिए अलग से स्टोरेज हो, एरिया होना चाहिए, ठीक है। और दूसरी बात, जितना भी प्रोडक्ट वापस आपने लिया है मार्केट से, उसका आपको सारा डाटा रिकॉर्ड रखना है, ठीक है। एक तो फिजिकली आपको रखना है पेन और पेपर पर, एक डिजिटली आपको रखना है, ठीक है, डिजिटली भी आपको रखना है, सारा डाटा रिकॉर्ड रखना है। तो ये सारा आएगा आपका किसके अंडर में, शेड्यूल जी एम पी, मतलब शेड्यूल एम के अंदर में। शेड्यूल एम में आपको करनी है मैन्युफैक्चरिंग। लिख दोगे, बहुत सारा हो गया, बहुत लिख सकते हो इसमें, बहुत बना बना कर लिख सकते हो। तो ये थी आज की आपकी पूरी यूनिट, जहां पर हमने देखा कि हम किस तरह से बढ़ा चढ़ा कर लिख सकते हैं, क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो सब हेडिंग्स दे रखी है, जैसे ट्रेनिंग, Hygiene, Personnel records, ये जो पर्टिकुलर पर्टिकुलर आपको दे रखा है ना, ये सारा मैं आपको नोट्स में ऐड कर दूंगा। वैसे जो मेन कंसेप्ट था वो मैंने आपको समझा दिया कि अगर कुछ भी आ जाए तो आप लिख सकते हैं, बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। फिर भी आपको इनकी डिटेलिंग में दे दूंगा। आपको डाउनलोड करना है Depth of Biology application from the Play Store, और वहाँ पर आपको एप्लीकेशन में सारे नोट्स में अपडेट कर दूंगा यूनिट नंबर 2 के, ठीक है। अगर आप एप्पल यूज़र है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं my institute application. My institute application जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे, वहाँ पर आपको अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर करना है। एक कोड रिक्वायर्ड होगा जिससे आप Depth of Biology तक पहुँचेंगे, एम यू एल एन ओ। पर प्ले स्टोर में ऐसा कुछ नहीं है, सीधा डाउनलोड कीजिए Depth of Biology एप्लीकेशन और अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर करिए। ये नोट्स वहाँ पर आपको अटैच मिल जाएंगे सारे एकदम प्रॉपर। वैसे ये जितना पता है ये मोर देन सफिशिएंट है, पर और ले लो आप नोट्स में, ठीक है, बहुत डिटेलिंग ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको कनेक्टेड रहना है, जैसे कि आपको अप टू डेट रहना है, एग्जाम से रिलेटेड, एमसीक्यू से रिलेटेड, कोई भी हमारा लेक्चर आता है उससे रिलेटेड, तो आप टेलीग्राम इंस्टाग्राम से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पे मीम्स, अपडेट्स, पोल्स, एमसीक्यू सब आते हैं, सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अगर लिंक ओपन नहीं भी होती है तो आप जाइए प्लेटफॉर्म पे, Instagram, Telegram, YouTube, Play Store सभी पे जाके लिख सकते हैं Depth of Biology, आपको हम मिल जाएंगे। Subscribe and share for more, ताकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए और लेकर आता रहूं। Have a nice day, have a good day. जय श्री राम। Thank you.